इंडिया की नंबर वन दुकान जहां पर आपको दिखाएंगे 70,000 रुपे का हुका जहां किसी पाइब का लेना चाहो लकडी का पितल का शिनवर का अलिवनियूम का जिस तरह आगा जिस डिजाइन का उस तरह आगा त्यार करवा देदेखें यह 200 रुपे वाला कौंँ से यह 200 रुपे City मंाधू है प्योर देसी तंबाकू है इसमें तोड़ी जाना तोड़ी मातरा यह तोड़ी ज्यादा है जो एक चल्में कोड़ी किलो पता है आपने ज़बार एकँशे मरे मशीन सी दिखा दीनीज curriculum kiis बनता है वह वाली मशीर है है तो यह मैंफेक्टर है बहुत बड़े हुखका के और यह तंबाकू के हुआ है कि तो है तो है लोगाइस माइनम इस निक एंड वी अर्ब बैक वन्स अगें एक बहुत खतरनाक वीडियो के साथ हम आज आए है हुखका लवर्स के लिए इंडिया की नंबर वन दुकान जहां पर आपको दिखाएंगे सत्तर हजार उपे का हुखका जैसे ब्या साथियो में किराया पर जान खतर है भी साथियो में जो सिंगल सिंगल वाले छोटे ओक्यों हैं वे तो बेट के पिन वाले हैं शादी की रोनक बढ़ाने के लिए इसका किराया है पांच हजार उपे कितने टाइम के लिए अगर इसको कोई रेंट पे लेता है तो कितने टाइम के लिए दिया जाता है यह एक दिन का किराया है पांच हजार उपे और कोई खरीदना जाए तो सत्तर हजार उपे तो इसमें कितनी चिलम है सर एक दो तीन चर पांच चलिए चलिए मेरे साथ अंदर जाके लटके देखते हैं और बहुत सारे देखेंगे और पीएंगे भी चलिए मेरे साथ अंदर लो जी हम खड़े हैं इंडिया की नंबर वन शोप पे जहां पर आपको मिलेंगे हर व्राइटी के हुके जिन में से हम कुछ व्राइटी देखेंगे और पीगे भी देखेंगे क्योंकि हर्यान मीं है तो यहां पर मैफिल लगी हुई है उक्का पिने वालों की बाजी सरकार आप बताइए हुक्के के बारे में चंद शब्द कहिए हुक्का क्या चीज है खाना पीना जम कर देता है अच्छा और कितने टाइम से हुक्का पीने आप मन होगे पच्छी साल है तो सर कुछ वराइटियां दिखाई है हमें हुक्के की और रेट रूट भी जानेंगे पहले सर हम जानेंगे आप से यह जो आजकल आजकल के यह यंग जनरेशन पीरी है ने यह फ्लेवर्ड वाले हुक्के उनके बारे में बता बता दीजिए ओं यह यहां से शुरुबात करते हैं इनके रेट रूट पता दीजे क्या है कि अपने नौलेजनागों फंके नकजीं कि इसकी में यह यह zodनि बढोता हो इसमें स ok तेखे लिए हैं कि सात्तर दोसो रुपेगा हैं और यह मेंने हाथ में पकड़ा हुआ यह वला कौन साय है यह तीन सो रुपेगा और इसके इंदर जो आपने कॉइल डाल रखिये यह फ्लेवर वाली यह कितने आ कि तीस रुपेगी दोस्सों तीन सो का बताया ना हां 30 रुप जो फैंसी आइट में चली हुई है उसमें है पब बगारा में पार्टी बगारा में ले जा सकता है बंदा रहां से कियोंकि एक तो आपके जैसे जैसे जाट भाई होगया उसको तो चलाना चलोना आता हैं जो आज लेकल के फैंसी लोंडे हैं उनको एक रेज का वुग गार। इस लिए श्यादा ले यह है क्योंकि रडिमेंट है मतलब है इसमें ज्यादा ना दो आग बाड़ने के जूरत है बाड़ा सा लग रहा है छोटा सा विल्गुल यह कितने रूपे का है यह बीचलता है निया यह दोगार तो रखने के लिए फेंसी जो पहले है यह लगादा प्रित का अड़ा आ के लिए है तो यह लगदा राइची का यह लगाप मेंद किम अड़ा लगारा अपीधिया इसमें यह भी जलेगा क्या है यह बाद है नजारें नजारें हैं तो और ओरिजिनल माल दिखा है ओरिजिनल कुछ एक वराइटी यहां पर नीचे उतारें आपा देखेंगे फिर वह है यह देखिए यह मिनीमम रेंज ऐसा जैसे यह जारा तरकाओं वगारा में देखने को मि गए दिखाओ दिखाओ सर्ण यह जोला वह बाद है वह वह कितने काता है वह एक आश्य रूपे के लो है एक सो रूपे किलो है और वह भी खुद बनाते हो आव उसकी वराइटी अलग-अलग है उसकी चार-पांस वराइटी आती है जैसे कई मांगते भी एक उट में अच् गुम्राची सब्सक्राइब और यह मिठा मांगे जनने जनरेशन है वह मिठा भी वह ज्यादा तो मिठा इसमें चार-पांस वराइटी आओ है जैसा मांगा अलगवाशा देलिया और थोड़ी सी और वराइटी दिखा दीए थोड़ी बढ़िया क्वाल्टी में भी दिखा अपनी चार बरांचे हैं एक आंसी गंदर है वहां पे पापा बेठ और एक नरणून है वहां पे मेरी बढ़ागा लडगा वेठ रहें एक उकलाना है और यह अपनी इसार नियों तो हर्याना के नहीं इंडिया के किंगों फुक्वों के मामले में होई भी ओडर देदे भी कि ऐसा भी उकका बनाना पनादोगे अग्या मामले में उकका तो मक्का बना दिया जैसा है वो लोग भी साथ दे दिया बादे नहीं चुरुवात कहां से ये कितने क्पाइन Students 45 और ये जुला है आपने सिवां के लिए ने कहसा मारके देखते हैं इसमें कौन सा माल ना रखैंग विठ्धे वाल भी प्यार यह है देखते हैं सो देखते हैं अब कुछ नहीं निकला यार बाई को एक्सपाइट करके दिखा लो भाई मार के दिखा यह भाई रिखाएंगे अपने को जल्वे यह बहाँ दिखाएंगे अरे यार जा लिया यह कैच गया मैं आद पूरी होगी इसकी है जोलो हम लेट आये हैं तोड़ा भाई यह दिखा दे मटीर्यल सा यह बैठ चुका है इसलिए वा है अच्छा पाकी अगर पूरी बढ़के इंचला हुए तो चैर-पांज गंटे बिल्पी अराम जो पैकेट से बना रहे हैं इसका भी बता दीजिए स्टॉप गर्पे लुआ है अच्छा अच्छा मिर्न गर्पे जाकर और गर्पे त्यार करें कई रेरेत का है सॉब्सार क्रीन क्या हこれは 20 रूपे कि Start यह से लगाने के लिए यह वाँ यार बढ़ी है यह बहुत बढ़े रिए यह गजी इसके बारे में तुम। यह बनता है। खुद तियार करते हो। क्या माल डालते है। यह ज़िशन मशीन है। इसमें शुक्वा डाल देते हैं तमाखु और उपर गुड़े। जालते हैं। वह कुटाई होती है। बगार कुटाई के तमाखु तियार नहीं हुगा। अगुड़े। तमाख कुमें गुड़े। तभी टेस्ट और अधर ठेस्ट में एभी गुड़ के वज़ाए वह दालते हैं। उस्से टेस्ट तो क्या बता है। टेस्ट तो खुराब होता है लेकिन वह अंदर बहुत जादा नुपसान करह है। अच्छा वो तो 8-10 रुपे किलो आव है और गुड आव पै 30-40 रुपे किलो तो आप गुड आलते हैं मतलब है कि अच्छा नई त्यार करी है यह डबा दिखा दीजिए एक बर यह सर क्या है कि इनोंने एक नई चीज त्यार करी है अच्छा जी तो इससे बार नियाना चीजिए त्मखू अगर इससे बार आगया तो जल्दी तमखू अच्छा इससे बार आगया तो जल्दी तमखू है जल्दी जल्दाइगा हाँ इसलिए आपने लठे से बना दिए जितना तमखू रखना है इतनी लठे मना रखिए रेट क्या आता है जैसे यह 120 रुपे के लिए 120 रुपे किलो ओके यह वैसे एक्सपर्ट लोगों के लिए ना यह सेम चीज है आशेम चीज है इसमें आज वाला डाल दिया उसके बाद यह निकाल लें निकाल लोगे उसके बाद उसके बाद पेस तीनी उसमें और चाह यह वह जाए यह मशीन कितने क्याती है यह मशीन 35 रुपे करना चाहता हो तो यह manufacturer है बहुत बड़े हुक्का के और यह तंबाकू के तो सर अगर कोई शुरुआत करना चाहता है तो मिनिमम कितने पैसे लग जाएंगे यह हमें बताएं कोई ऐसी शॉप खोलना चाहता हो देखो अगर शॉप करने है इसी चीज़ की तो मारा पे जितना भी जो भी खर्चा उसको बता देंगे और वेनिफेक्शिन जितना भी शमान है हम करवा देंगे अभी इस शॉप में कितने लाग रुपे का स्टॉक पड़े सर यह इसमें तो तीन साड़े तीन लाग का मिनिमम में लाग रुपे में बंदा हुक्का की शॉप क्रेंट गाइस नंबर में खी शॉप कर दो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंग और आप बदाना यह वीडिया को कैसी लगी लाइक करना शेर करना फॉलो करना सब्सक्राइब करना और जो भी कारोपार करना चाहता हो यहां से उक्का खृता चाहता है जैसे इंडिया के कहीं में किसी भी कोने से आप से कोई खरीदा ना चाहते हो का से डिलीवर करोगे है सर्विस कोई अभी ओडर आजया है मारा अजय से हमारे अधराबाद जाता है बेंग्लोर गजरते हैं और गुजराफ में कही जगह डए है और राजस्तान यूपी तो अमें कुछ रीदिने तो मे in the next video, God bless you.